नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों DMER Haryana की तरफ से एक नोटिस जारी किया गया है, जो आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे भी देख सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं आपके 15 फरवरी का आपकी procedure for B admission to BSc nursing, post basic BSc nursing, MSc nursing and nurse practitioner critical care programme. तो सभी के लिए जैसे बीपीटी, एमपीटी के लिए यहाँ पे आपका एक नोटिस जारी किया गया। तो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। काउंसलिंग से रिलेटेड आपकी क्या प्रोसीजर है, साथ ही इसमें आपकी जो फीस है वो भी बताई गई है, गवर्नमेंट की हो या प्राइवेट की हो। तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को Subscribe करिए, बेल आइकन को दबाइए, इससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों ये नोटिस जारी किया गया है, ये काफ़ी बड़ा नोटिस है, तो काफ़ी टाइम लग जाएगा। मैं इसमें जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं जो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल है वो इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं जो आपके प्रोसीजर है एडमिशन bscnursing का, पोस्ट बेसिक का, वो सारा इसमें डिटेल में बता रखा है। जो आपकी CET based computer common entrance test आपका जो इसमें एडमिशन प्रोसीजर रहेगा, नर्सिंग का है जिसमें बीएससी, पोस्ट बेसिक, एमएससी या आपकी एनपीसीसी का है, फिजियोथेरेपी, एमपीटी सभी कोर्सेज के लिए जिनका आपने ऑलरेडी एंट्रेंस एग्जाम दे रखा है। तो इसमें आपकी जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वगैरह वो सभी आप सभी को ऑलरेडी पता है। तो इसमें आपके काउंसलिंग से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है उसी के बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले अगर प्रोसीजर फॉर एडमिशन की अगर बात की जाए तो आपका अभी तक जो अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए है आपका CET 2021 session के लिए कंडक्ट करवाया गया था, तो इसका अभी तक कोई भी शेड्यूल है वो जारी नहीं किया गया है। ऑफिशियल वेबसाइट पे भी आप देख सकते हैं। तो इसका शेड्यूल है वो जल्दी जारी कर दिया जाएगा। D M D M E R की ऑफिशियल वेबसाइट पे नोटिस जारी कर दिया गया। तो स्टेट गवर्नमेंट, हरियाणा गवर्नमेंट या Haryana nurses nurse midwife council है उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे या UHSR की ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा। इसमें जो आपका मिनिमम क्राइटेरिया रखा गया है काउंसलिंग में पार्टिसिपेट लेने के लिए, तो जिनके 35 परसेंटाइल है जनरल कैटेगरी से वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं, एलिजिबल है मतलब कि वो योग्य है। 30 परसेंटाइल है S C B C reserve category है तो उनके लिए। तो ये तो इसमें आपका नॉर्मल क्राइटेरिया दे रखा है आपको काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए। अब आपका जो थर्ड पॉइंट दे रखा है, admission will be made through online centralised counselling from the list of registered candidate on the admission web portal as per merit in respective qualifying examination. तो आपकी जो काउंसलिंग प्रोसीजर रहेगी आपको इस पर ध्यान देना है ज़्यादा कि ऑनलाइन सेंट्रलाइज्ड काउंसलिंग होगी आपकी। पहले जो आपके नोटिस वगैरह थे तो उनमें आपका दे रखा था ऑफलाइन होगी आपकी, लेकिन अभी यहाँ पे आपको बिल्कुल क्लियरली मेंशन कर रखा है कि ऑनलाइन सेंट्रलाइज्ड काउंसलिंग होगी, मतलब कि आपकी जो काउंसलिंग प्रोसेस है वो ऑनलाइन ही रहेगी। कौन सा कोर्स आपको लेना है, आपको कौन सा कॉलेज आप चॉइस फिल कर सकते हैं, वो सारी की सारी प्रोसीजर है वो ऑनलाइन ही रहने वाली है। तो ऑनलाइन किस तरीके से आपको करनी होगी वो आपको सेपरेट वीडियो में प्रोवाइड इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवा दी जाएगी। जैसे ही काउंसलिंग का शेड्यूल जारी किया जाएगा तो आप उसके लिए निश्चित रहिए। The choice of the courses institution Exercise by the candidate on the online portal will be considered final and no further changes will be allowed. तो आपका वही सेम प्रोसेस जो अदर कॉलेजेस में होता है, आपको अपनी जो इंस्टीट्यूट या कोर्स चॉइस फिल करना होगा, लॉक करने के बाद में वही आपका फाइनल माना जाएगा इसमें। और जो आपका अलॉटमेंट है वो आपका जो मेरिट बेस पे किया जाएगा, आपने कौन सा सब्जेक्ट या कौन सा कोर्स या कौन सा इंस्टीट्यूट फिल किया है उस बेसिस पे आपको इसमें अलॉटमेंट दिया जाएगा। टाई ब्रेकिंग के रूल भी इसमें दिए गए हैं। तो ये आप Complete जो नोटिफिकेशन जारी किया गया हमारा टेलीग्राम चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। अगर फिर भी कोई डाउट रहता है दोस्तों तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम फॉलो करके वहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं। अब जो नेक्स्ट है इसमें वो है कि आपका जो एडमिशन है वो आपका काउंसलिंग में जो भी सीट अलॉटमेंट होगा उस सीट पे आपको जाके अपनी रिपोर्टिंग करवानी रहेगी। रिपोर्टिंग में अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है वो वेरीफाई करवाने रहेंगे और आपकी जो भी फीस वगैरह है, जो भी इंस्टीट्यूट चार्जेस करते हैं, अभी मैं आपको वीडियो में बताऊंगा कि आपको प्राइवेट और जो गवर्नमेंट में है कितनी कितनी फ़ीस ली जाती है, तो वो आपको रिपोर्टिंग करवानी रहेगी अपने ओरिजिनल और फोटोकॉपी के साथ में। तो ये बिल्कुल नॉर्मल सी है जो अदर कॉलेजेस में फॉलो किया जाता है, वही सेम रूल्स हैं। और इसमें वेब पोर्टल पे आपको सारी जानकारी प्रोवाइड करवा दी जाएगी कि आपको किस तरीके से अपने जो काउंसलिंग में प्रोसीजर, काउंसलिंग पार्टिसिपेट लेना है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या एलोकेशन सीट या जो भी डिस्प्यूट रहता है अगर किसी भी चीज़ का, तो वो सारे के सारे रूल्स एंड रेगुलेशन है, जैसे शेड्यूल जारी किया जाएगा उसमें आपको सारी जानकारी दे दी जाएगी। अब यहाँ पे आपके जो यू एच एस आर की ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको बता दिया जाएगा नोटिफिकेशन। यहाँ पे आपकी जो काउंसलिंग के राउंड है उनके बारे में दिया गया है कि अगर फर्स्ट राउंड में सीट फिल नहीं हो पाती है तो फिर सेकंड राउंड में उनको फिल की जाएगी और फ्रेश रजिस्ट्रेशन करना होगा आपको। जैसे काउंसलिंग के लिए पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, फिर बाद में आपको अपनी चॉइस है वो फिल करनी होगी। तो अगर ये मान लीजिए कि आपने फर्स्ट राउंड में नहीं लिया, fresh registration shall be allowed for participating in the second round and mop up round. Fresh candidate will have to register themselves on the admission web portal. तो फ्रेश रजिस्ट्रेशन आपको करना रहेगा, वो काउंसलिंग का रहेगा, एप्लीकेशन फॉर्म का आपने नहीं करना है। तो अगर आपने ये मान लीजिए फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट नहीं किया, सेकंड में कर सकते हैं, सेकंड में नहीं किया मॉपअप राउंड में कर सकते हैं। सेकंड और मॉपअप तभी कंडक्ट करवाया जाएगा जब आपकी सीट वैकेंट रहेगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं, in case there is a vacancy after the first round counselling due to any reason, such seat will be filled up during the second round. तो सेकेंड राउंड या मॉपअप राउंड करवाया जाएगा आपका। The candidate who have joined on the allotted institute up to second round shall not be allowed to participate in the subsequent round. तो अगर सेकेंड राउंड तक जिनको अलॉट हो जाती है तो फिर वो आगे जैसे मॉपअप राउंड में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे। Seat remaining vacant after second round shall be filled up as per procedure notified by the state government.
तो वही है कि सेकंड के बाद में अगर सीट वैकेंट रहती है तो फिर आपको मोपा राउंड में पार्टिसिपेट करने दिया जाएगा। तो ये आपके काउंसलिंग के जो सभी इंस्टीट्यूट के द्वारा फॉलो किए जाते हैं, ये नॉर्मल से थे। अब आपकी जो काउंसलिंग की फ़ीस है वो रजिस्ट्रेशन काउंसलिंग फ़ीस है, वो आपकी ये फ़ीस आपकी रहने वाली है, जिस जो आपकी नॉन रिफंडेबल रहेगी। थाउजेंड रुपीज़ है वो आपकी अनरिजर्व कैटेगरी जनरल के लिए है, सात सौ पचास है जो भी रिजर्व कैटेगरी है, ई डब्ल्यू एस कैटेगरी या बी सी बी या एस सी एस टी सभी के लिए हरियाणा के जो डोमिसाइल कैंडिडेट उनके लिए, हरियाणा से आउटसाइड जो कैंडिडेट है वो यू आर में काउंट किए जाएंगे। एक नेक्स्ट ये भी है कि इसमें जो आपका सीट डिस्ट्रीब्यूशन है फिफ्टी परसेंट आपका रहेगा हरियाणा डोमिसाइल कैंडिडेट के लिए प्राइवेट कॉलेज में, फिफ्टी परसेंट रहेगा मैनेजमेंट कोटा के जो अदर स्टेट के भी इस, इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। गवर्नमेंट की जो सीटें हैं वो पूरी पूरी हरियाणा डोमिसाइल के द्वारा ही फिल की जाएगी। हंड्रेड परसेंट सीटें वो हरियाणा डोमिसाइल के जो कैंडिडेट हैं उनके द्वारा ही फिल की जाएगी। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, गवर्नमेंट की सारी सीटें हंड्रेड परसेंट, और इसमें रिजर्वेशन केवल हरियाणा के कैंडिडेट को ही मिलेगा। और इसमें जो फिफ्टी परसेंट सीटें हैं प्राइवेट में, उसमें भी हरियाणा के जो डोमिसाइल कैंडिडेट हैं उनको रिजर्वेशन मिलेगा प्राइवेट में। और बाकी की जो फिफ्टी परसेंट सीटें हैं प्राइवेट में, तो इसमें पंद्रह परसेंट सीटें एन आर आई कैंडिडेट हैं उनके लिए भी रिजर्व रहने वाली है इनमें भी। और बाकी थर्टी फाइव परसेंट सीटें हैं वो अदर स्टेट के जो कैंडिडेट हैं वो इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अब इसमें आपके जो दिया गया है कि एलिजिबल कैंडिडेट सीकिंग बेनिफिट वो केस ऑफ आपके जो स्कॉलरशिप है उसका अगर बेनिफिट लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको ये डॉक्यूमेंट है वो आपको सबमिट करवाने रहेंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे, जैसे caste certificate, Aadhaar card, account number along with I F C code, annual income certificate issue छः महीने से पुराना उसमें आपका नहीं होना चाहिए, जैसे काउंसलिंग की डेट होती है उससे छः महीने का पुराना नहीं होना चाहिए आपका एनुअल इनकम सर्टिफिकेट। तो जो आपकी पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप है इसके बारे में मैं डिटेल सेपरेट वीडियो आपको प्रोवाइड करवा दूंगा कि आपकी पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप आप किस तरीके से ले सकते हैं, क्या प्रोसीजर है। तो दोस्तों ये आपके सिंपल से इसमें कुछ प्रोसीजर बताया गया। अब इसमें आपकी जो लास्ट में है फ़ीस के बारे में बात करें तो सबसे पहले गवर्नमेंट कॉलेज की यहाँ पे देख सकते हैं कोर्स है bscnursing का, पोस्ट बेसिक और एमएससी नर्सिंग, ये नर्सिंग का कोर्स है। bscnursing की आप यहाँ पे ये फीस देख सकते हैं, टोटल चौबीस हज़ार एक सौ चालीस गवर्नमेंट कॉलेज की, जितने भी गवर्नमेंट कॉलेज सभी में ट्यूशन फीस बीस हज़ार है। डिवाइडेशन आप यहाँ पे देख सकते हैं कैसे कैसे किया गया। तो ओवरऑल अगर बात की जाए आपकी चौबीस हज़ार एक सौ चालीस रुपये है वो आपको पे करनी रहेगी। हॉस्टल फीस है यहाँ पे आपको नौ हज़ार रुपये पर ईयर के, पर एनम दे के, तो ये आपको, आपको रूम रेंट नहीं देना है, केवल इलेक्ट्रिसिटी चार्ज है वही आपको नौ हज़ार रुपये एक साल का देना है। तो ये आपकी bscnursing की फ़ीस होगी चौबीस हज़ार एक सौ चालीस प्लस नौ हज़ार आपकी इलेक्ट्रिसिटी चार्ज है, ये आपकी bscnursing में Complete हो जाएगा। ये गवर्नमेंट कॉलेज की। इसके अलावा government college B P T M P T की बात की जाए तो चौबीस हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये है जो आपकी यहाँ पे ट्यूशन फीस बीस हज़ार है, पच्चीस सौ आपकी सिक्योरिटी रिफंडेबल रहेंगे ये इसमें। ये आप यहाँ पे फ़ीस देख सकते हैं। ये तो होगी गवर्नमेंट की। अब आपके paramedical गवर्नमेंट की बात करें तो paramedical में आपके बारह हज़ार चार सौ पंद्रह रुपये है गवर्नमेंट कॉलेज की। अब प्राइवेट की बात करें, प्राइवेट में कितनी कितनी फ़ीस लगेगी। प्राइवेट में अगर आपके bscnursing की एनुअल फ़ीस यहाँ पे देख सकते हैं, साठ हज़ार रुपये आपकी ट्यूशन फ़ीस रहने वाली है। आपकी लाइब्रेरी फ़ीस तीन हज़ार रुपये, स्पोर्ट्स एंड मेडिकल दो हज़ार रुपये, इंटरनेट हज़ार रुपये, हॉस्टल फीस साठ हज़ार रुपये। आप इनको कैलकुलेट ज़रूर कर लीजिए क्योंकि टोटल इन्होंने यहाँ पे नहीं दे रखा, मेस का नहीं बता रखा, ट्रांसपोर्ट का नहीं बता रखा, अदर चार्जेज नहीं बता रखे। तो ओवरऑल अगर बात की जाए यहाँ पे आपके, तो ये डेढ़ लाख के लगभग आपकी प्राइवेट में फ़ीस हो जाएगी हॉस्टल सहित आपके, और इससे प्लस भी जा सकती है। तो ये अब और बीपीटी की अगर बात करें, बीपीटी की भी बिल्कुल सेम है, साठ हज़ार रुपये, और हर साल इनमें आपके पाँच परसेंट इंक्रीमेंट भी किया जाएगा। साठ हज़ार का हर साल पाँच परसेंट आपका इंक्रीमेंट होता रहेगा ये ट्यूशन फीस में। बाकी आपके अदर चार्जेज हैं वो सेम ऐसे कैसे ही रहने वाले हैं। इंटरनेट चार्जेज वो सेम इसमें बीपीटी का आप देख सकते हैं और यहाँ पे bscnursing का, तो यहाँ पे दोनों की बिल्कुल सेम सी है। और बीपीटी में ये आपके इक्विपमेंट एंड मेंटेनेंस चार्जेज हैं, ये पच्चीस रुपये एक्स्ट्रा और लेंगे। तो ये आपकी प्राइवेट की और गवर्नमेंट की फ़ीस यहाँ पे आप देख सकते हैं। I hope आपके जो भी डाउट थे वो सारे क्लियर हो गए होंगे, और जैसे काउंसलिंग का शेड्यूल जारी किया जाएगा आपको वीडियो माध्यम से जानकारी प्रोवाइड करवा दी जाएगी। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।